नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चनल में फिर एक मैं उसके के साथ दोस्तों बादार में मिलने वाले टूथपेस्टों में आजकल इतना कॉंपेटिशन बढ़ गया है दोस्तों अगर एक एवरेज 30 रुपे में मिलने वाले सस्ते टूथपेस्ट का हिसाब लगाया जाए तो एक आदमी रोजाना 1.5-2 ग्राम तक टूथपेस्ट इस्थमाल कर लेता है जबकि जो टूथपेस्ट बाजार में मिलते हैं उनसे केवल उन्हीं लोगों को फाइदा होता है जो लोग उनके एडविटीजमेंट याने की विग्यापन में दिखाय जाते हैं हम लोग जो एड़ देखकर टूथपेस्ट खरीद लेते हैं उन्हें ना कभी टूथपेस्ट से फाइदा हुआ है ना कभी होगा बलकि मिलेगी तो सिर्फ तरह तरह की बिमारियां और आप जानकर हैरान होंगे कि इन टूथपेस्टों से कैंसर तक होने का खत्रा होता है क्यूंकि बाजार में मिलने वाले टूथपेस्ट के अंदर सोडियम लॉरेल सल्फिट होता है यहां एक केमिकल होता है जिसे टूथपेस्ट के अंदर जढ़ आता है और साथ ही इसे शरीर के अंदर निगला नहीं जाए और किसी हो जैसे अगर आप इसे गलती से निगल लेते हैं तो तुरंत पॉईजन कंट्रोल सेंटर याने की जहर नियंतरन केंदर उपर या हॉस्पिटल पर चंपर करें ब्लू मार्क ये बताता है कि टूटपेस्ट आदा केमिकल और आदा प्राकरतिक चीजों से मिलकर बना है रेज मार्क ये बताता है कि टूटपेस्ट के अंदर जादा तर केमिकल ही यूज हुआ है प्राकरतिक चीजों का इस्तमाल बहुत ही कम हुआ है और इसके बाद आता है black mark जो कि यह बताता है कि toothpaste पूरी तरह ही chemical द्वारा निर्मित है इसलिए दोस्तों जब भी आप toothpaste खरी दें तो इन सारी चीजों पर ध्यान जरूर दें तो दोस्तों आप जान लेते हैं घर पर ही पूरी तहा प्राक्रतिक toothpaste और मंजन बनाने की वीधी इसे बनाने के लिए हमें जरुत होगी दोस्तों हमें इसमें फिटकरी सिखी हुई लेना है फिटकरी को सेखने के लिए फिटकरी को कूट कर उसका चूरा बना ले और फिर इसे कड़ाई में डालकर अच्छी तरह सेख ले कड़ाई में जब हम इसे सेखते हैं तो यह थोड़ी कड़क होने लग जाती है हमें इसे अच्छी तरह पल्टा-पल्टा का सेखना है और अगर यह वापस कड़क हो जाती है तो हमें इसे फिर से पीस कर इसका चूरा बना लेना है दोस्तो हमें इन सारी सामगरी को बराबर मातरा में मिला कर एक पाउडर तेयार करना है आप चाहें तो इसका इस्तमाल सूखा मंजन की तरह भी कर सकते हैं और इसका पेस्ट भी बना सकते हैं इसका पेस्ट बनाने के लिए आपको यह चून खाने वाले नारियल के तेल में मिलाना है और इसे अच्छी तरह मिक्स करना है और जब यह अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा तो आप इसका इस्तमाल टूथपेस्ट की तरह ब्रश पर लगा कर सकते हैं दोस्तों यह पेस्ट दातों से जुड़ी सभी समस्याओं का एक रामान इलाज है मसुडों में दर्ध, मसुडों में सूजन, दातों से खून आना, दातों का संसिटीव याने की समवेदन शील होना इस तरह की सभी दातों से सम्मंधि समस्याओं में यह हमें राहत प्रदान करता है और साथ ही ये हमारी दातों में जमीवी गंदगी को साफ कर उसमें चम-चमाती हुई सफेधी प्रदान करता है इसके अलावब दातों की सफेधी के लिए एको टूथपेस्ट है जो आप घर पर ही बना सकते हैं और यहाँ टूथपेस्ट दातों को सफेध करने का सबसे तेज इलाज है इस टूथपेस्ट को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा बेकिंग सोडा, खाने वाला नारियल का तेल और पुधिने के अर्क की इसे बनाने के लिए आपको खाने वाले नारियल के तेल में बेकिंग सोडा को मिक्स करना है जितना हमने नारियल का तेल लिया है उससे आदी हमें बेकिंग सोडा की मातरा रखनी है और उसमें हमें करीबन आदा चम्मच पुदीने का एक्स्ट्रेक्ट मिलाना है पुदिने का एक्स्ट्रेक आप अपने स्वात के अनुसार भी मिला सकते हैं और यदि आपको यह नहीं मिलता है तो आप इसकी जगा तुलसी का एक्स्ट्रेक्ट याने की तुलसी का अर्क भी इस्तमाल कर सकते हैं यह दोनों चीज आपको किसी भी पतांजली के स्टोर या फिर किसी भी आयरुवेदिक स्टोर पर आसनी से मिल जाएगी। इन तीनों को अच्छी तरह मिक्स करकर आप किसी जार या कंटेनर में रख सकते हैं और रोजाना इसका इस्तमाल तूथ पेस की तरह कर सकते हैं। यदि आपके दाथ पीले हैं तो यह उसमें बहुती जादा कारगर है जो की बहुत तेजी से असर दिखाता है। इसका असर दुगना करने के लिए आप जब इस पेस्ट का इस्तमाल करें तो इसमें दो से तीन बुन निम्वो का रस और एक चुटकी नमक को इसमें मिक्स कर लें। ऐसा करने से इसका एफेक्ट दुगना हो जाता है और इस तरह से यह 1-2 इस्तमाल में ही आपके दाथ के पीले पन को पूरी तरह हटा देता है और देता है उन्हें चम-चमाती भी सफेदी। तो दोस्तों उम्मित करता हूँ आज का इनुस्का आपके जीवन में बहुती कारगर सिद्ध हो लाइक कीजिए अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो और साथ ही हमारे फेस्बुक पेज को भी ताकि आप डेली आने वाली आयरुवेदिक टिप्स और आयरुवेदिक न्यूस से जुड़े रहें फेस्बुक पर आप अपना मैसेज ड्रॉप करकर चैट के थुरू हमसे बात भी कर सकते हैं और साथ ही इस वीडियो पर कमेंट करना ना भूले धन्यवाद